Hare krishna. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel G Bhakti Ras में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आया हूँ कि Hamesa parsann kaise rahe. Murari Bapu ने मानस केवट रामकथा में बताया कि व्यासपीठ की तरह अगर प्रसन्न रहना है तो तुम्हें एक कीमिया बताऊं। आप सबको प्रसन्न होना है कि कायम शोक अवस्था में रहना है? लगभग सभी को प्रसन्न रहना है ना, इसलिए तो कथा में आए हो। घर पर रहना अगर शोक में ही रहना है तो हमने कोई गुनाह नहीं किया। और अगर ज़्यादा प्रसन्न रहना हो तो ये प्रसन्नता का फॉर्मूला मेरा नहीं, जगतगुरु शंकराचार्य जी का है, हमारे बाप का है। मैं फिर से उनको वंदन करूं। सनातन वैदिक धर्म को जिस तरह उन्होंने स्थापित किया है ना साहब, आठ वर्ष की उम्र में तो समस्त विद्या जीवाग्रे, सिर्फ जीवाग्रे नहीं, जीवन के अग्रभाग में आ गई थी और फिर भाष्य शुरू किया। सोलहवें साल तक तमाम भाष्य तैयार और बत्तीसवें साल में तो जीवन पूरा हो गया। उस समय जब कोई साधन नहीं थे, बत्तीस साल की उम्र में इतना बड़ा काम अवतार के बिना संभव नहीं है। गजब काम किया है साहब। उनके कर्जे से धरती कभी मुक्त नहीं होगी। प्रसन्न रहना है तो इतना करो। जगत गुरु शंकराचार्य मुझे और आपको कहते हैं, पहला, हित परिमित भोजी, हमारे शरीर को हितकारी ऐसा और मर्यादा में हो इतना ही खाना। अगर प्रसन्न रहना हो तो खाने योग्य वस्तु जिसको ठाकुर जी को भोग लगा सको और हमको पचे ऐसा। दूसरा बताया है नित्य में कांत सेवी, रोज जिसको एकांत अच्छा लगता हो वो प्रसन्न रह सकेगा। एकाग्रता का अर्थ होता है कि अभी भी कोई अग्र है, अभी भी किसी की अग्रता है। एकांत का अर्थ है एक था वो भी खत्म हो गया, एकाग्रता से ज्यादा एकांत श्रेष्ठ है। तीसरा बताया शक्र दुचित हितोक्ति, हमारे कल्याण की बात हमको एक ही बार कहे कि ये करो तो अच्छा होगा, फिर भी अगर ना माने तो वो बार बार टोकेगा नहीं। चौथा बताया है स्वल्प निद्रा विहार है, शरीर को जरूरत हो उतनी ही निद्रा लेना और विहार का जो अर्थ करना हो करो, स्वल्प सीमित मर्यादा। ईमानदारी पूर्वक हम और आप ये कर सकते हैं। और इतना करने के बाद भी अगर प्रसन्नता ना हो तो तलगा जड़ा आना, मैं आपको खाना खिलाकर वापस भेज दूंगा। तलगा जड़ा मुरारी बापू का गांव है। पांचवा बताया है अनुनियम शीलो, दूसरे ने दिए नियम ना पाले, उसने अपनी स्वबुद्धि से बनाए हो वो नियम निभाना कि मुझे ऐसे जीना है।
ये खाना है। ये गुजराती से हिंदी में अनुवाद किया है रूपा दीदी ने, आपके सामने लेके आया। आगे भी आपके लिए कथा कहानियाँ किस्से प्रसंग लाता रहूँगा। अगर आपको ये कथा कहानियाँ किस्से प्रसंग पसंद आते हैं तो आप इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Hare krishna.